नमस्कार, स्वागत है खास पेशकश में। मैं हूं आपके साथ रविंद्र सिंह। आज बात होगी chhattisgarh की सियासत की, बघेल बनाम बघेल की। दरअसल लोकसभा चुनाव से पहले देश में होने जा रहे कई राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर सभी दलों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी, लेकिन देश की दो बड़ी पार्टियां इन चुनाव को लेकर योजनाएं अपनी अपनी बनाने में जुट गई हैं। इसी बीच chhattisgarh और मध्य प्रदेश में होने जा रहे विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा ने अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी। उम्मीदवारों की इस पहली सूची में chhattisgarh में इक्कीस तो मध्य प्रदेश में उनतालीस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया गया है। कई दिग्गज नेताओं के नामों से बनी इस सूची में अगर सबसे ज्यादा चर्चा का विषय कोई नाम बना हुआ है तो वो नाम आ रहा है विजय बघेल का। विजय बघेल दरअसल chhattisgarh के मुख्यमंत्री bhupesh baghel के भतीजे हैं और chhattisgarh की राजनीति में खासी पहचान भी रखते हैं। तीन बार चुनाव भी लड़ चुके हैं अपने चाचा के खिलाफ। ये चौथी बार वो दांव खेलने जा रहे हैं। बीजेपी द्वारा chhattisgarh के लिए जारी इक्कीस नामों की सूची में विजय बघेल को सबसे ज्यादा चर्चित सीट दुर्ग जिले, यानी जो डिस्ट्रिक्ट है दुर्ग, उसकी पाटन सीट से उम्मीदवार बनाया गया। राज्य के विधानसभा सीटों में आरक्षित सीट पाटन राज्य के मुख्यमंत्री bhupesh baghel का गढ़ रही है। भाजपा आलाकमान के इस दांव से ऐसा माना जा रहा है कि पाटन सीट की लड़ाई अब दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि राज्य के सीएम bhupesh baghel और विजय बघेल एक दूसरे के आमने सामने हैं। अगर एक सेंटेंस में यह बात कही जाए तो chhattisgarh की राजनीति में एक बार फिर से चाचा और भतीजे भिड़ने वाले हैं। अब एक नजर उस पाटन सीट पर भी डाल लेते हैं जो इन दोनों दिग्गजों के लिए सियासी मैदान बना हुआ है। पाटन सीट हमेशा से जिले में राजनीति का केंद्र बिंदु रहा है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के इस इलाके में प्रारंभ से ही राजनीतिक चेतना काफी रही है। लोग ज्यादा सक्रिय रहते हैं राजनीति में, दिलचस्पी दिखाते हैं अपनी। अब इसका असर चुनाव में भी देखने को मिलता है और यही वजह है कि यहां के मतदाताओं ने हमेशा अपने विवेक से मतदान किया है, भावनाओं में बहकर नहीं, विवेकपूर्ण मतदान रहा और परिणाम में हर बार कुछ ना कुछ उलटफेर भी नजर आया। पिछली बार इस सीट से बीजेपी ने bhupesh baghel के सामने मोतीलाल साहू को मैदान पर उतारा था। bhupesh baghel ने सत्ताईस हजार वोटों से जीत दर्ज की थी। ये चौथी बार है जब विजय बघेल अपने चाचा bhupesh baghel के खिलाफ चुनावी मैदान में है। विजय सबसे पहले दो हज़ार तीन में एन सी पी के टिकट से पाटन सीट से bhupesh baghel के सामने चुनाव लड़े थे। हालांकि इस चुनाव में विजय बघेल को करारी हार मिली थी। इसके बाद दो हज़ार आठ में विजय बघेल ने bhupesh baghel को पिचहत्तर वोटों से हरा दिया था। वहीं इसके बाद चाचा भतीजे दो हज़ार तेरह में भी आमने सामने थे।
लेकिन भतीजे को हार का सामना करना पड़ा। यानी सीधे शब्दों में कहा जाए तो चाचा और भतीजे की लड़ाई कोई पहली बार नहीं है, बल्कि इससे पहले भी वे कई सियासी मैदान में एक दूसरे से भिड़ चुके हैं। अब जब चौथी बार खड़े होने जा रहे हैं विजय बघेल, तो, तो क्या वाकई ये लड़ाई दिलचस्प होती जा रही है? क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी का ये जो दांव है वो काम आएगा? तो बघेल बघेल बनाम बघेल की लड़ाई है। अब लड़ाई बड़ी दिलचस्प है और चुनाव का दौर जब रहता है तो जनता को भी इंतजार होता है कि भाई क्या दिलचस्प होने वाला है, कौन सी पार्टी कौन सा दांव खेलने जा रहे हैं। लेकिन इस बार दरअसल बात वजूद की है कि किसका वजूद कायम रहेगा और किसका खत्म हो जाएगा। बात दो जनरेशन की है और ये एक के बाद एक कई बार देखने में मिला है। चाचा भतीजे की लड़ाई है कि भाई युवा बनाम बुजुर्ग, पुराने नेता, बड़े नेता, तो उनकी काट क्या है, इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। और कितनी दिलचस्प है chhattisgarh की लड़ाई, इसको भी समझने की कोशिश करते हैं। दो खास मेहमान इस चर्चा में हमारे साथ शामिल हैं। संदीप दुबे, भारतीय जनता पार्टी के नेता हमारे साथ जुड़े हैं। संदीप जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
और संदीप त्रिपाठी जी, कांग्रेस नेता हमारे साथ जुड़े हैं। सं, संदीप जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। देख लीजिएगा कंफ्यूजन ना हो जाए, उनका जवाब आप दे दें, आपका जवाब वो दे दें। चलिए संदीप दुबे जी, भारतीय जनता पार्टी, आपसे सवाल है पहला, ये जो दांव खेल रहे हैं आप, क्या लगता है कि बघेल बनाम बघेल, और एक जगह आपने खेला पवार बनाम पवार, फिर एक जगह चला पासवान बनाम पासवान, इस तरह के दांव से हमेशा जीत हासिल होती है क्या, और यहां पर काम आएगा?
देखिए, chhattisgarh में हम सरकार बनाने जा रहे हैं।
हम्म
दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमारा उद्देश्य अपने विचार को जन जन तक पहुंचाना।
हम्म
हमारी पूर्व में जो सरकारें काम किया और केंद्र में जो हमने काम किया उसको जन जन तक पहुंचाना है।
हम्म
ये ठीक है, आपका नजरिया है कि बघेल की वर्सेस बघेल, लेकिन जो देश के लिए जीने वाले लोग हैं, जो कर्मयोगी हैं, वही तो हमारी पार्टी में आएंगे, जिनके पास संस्कार है।
हम्म हम्म
और ये संस्कार बघेल जी में है और वो हमारी पार्टी में आए, उनको टिकट मिला है और वो विजय श्री भी उनको प्राप्त होगी।
हम्म
मैं एक ही बात कहूंगा कि कांग्रेस या हाँ,
नहीं तो एक मिनट संदीप जी, थोड़ा आ, ये भी समझना चाहेंगे, चूंकि संस्कार की भी बात की, भाई जनादेश मिला है bhupesh baghel को, उस जनादेश का तो सम्मान ही होगा ना, और यूं ही तो किसी ने वोट नहीं दे दिया होगा उनको, तो इस लिहाज से वो भी तो इतना कैडर रखते हैं या इतना ओहदा रखते हैं कि जनता ने उनको चुनकर भेजा है, मुख्यमंत्री बनाया है, और आपको उस वक्त किनारे करा, शायद आपकी बातों से या आपकी पार्टी की बातों से संतुष्टि नहीं हुई होगी उनको, तो हम
देखिए, ये विषय कांग्रेस के लोग इस पे जवाब देंगे। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, chhattisgarh में हम इस बार सरकार बनाने जा रहे हैं।
हाँ हम्म
वहाँ की जो स्थिति है, जिस तरह से पांच साल ये सरकार रही है कांग्रेस की, वहाँ जनजातीय में गरीबी बढ़ी है, वहाँ ये स्थिति है कि महंगाई चरम सीमा पे है, वहाँ की स्थिति किसी से छुपी नहीं है पूरे देश में, और उद्योग धंधे कल कारखाने सब बंद हुए हैं, भाषण पे सरकार चली है और वो सरकार निष्क्रिय सरकार रही है chhattisgarh में, और वहां हम अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी पुनः अपनी सरकार बनाएगी और ये मैं आपको आश्वस्त करना चाहता
संदीप त्रिपाठी जी जवाब दीजिए भाई। वो कह रहे हैं कि काम तो कोई किया नहीं आपने, सिर्फ बातें कर ली, बातों करने से सरकार भी नहीं चलती है और जनता नकार देती है, इसलिए वो अब युवा पीढ़ी को मौका दे रहे हैं। तैयार हैं आप?
संदीप भाई हमारे मित्र हैं और वो बता रहे हैं, वो कांग्रेस के बारे में नहीं बता रहे हैं, वो मोदी जी के बारे में बता रहे हैं।
हाँ,
अभी देखिए गलती से ही वो कह गए कि पूरे देश में महंगाई चरम पर है, पूरे देश में जो है दो धंधे बंद हो रहे हैं।
हाँ, हम्म,
उनको ये नहीं पता है कि आज सबसे कम महंगाई अगर कहीं पर है तो वो chhattisgarh सरकार की है।
हाँ,
सबसे कम बेरोजगारी दर अगर कहीं पर है तो chhattisgarh में है।
हम्म
अगर उनको ये नहीं जानकारी है कि जब लॉकडाउन और देश की जी डी पी माइनस में चली गई थी, माइनस तेईस परसेंट तक गई थी, तब भी chhattisgarh एक ऐसा राज्य था जहाँ की जी डी पी प्लस में थी।
हम्म
तो ये जानकारी उनको शायद नहीं है कि वहां पर किस तरीके की योजनाएं चालू की गई हैं। पूरे देश में chhattisgarh एक ऐसा राज्य है जहां पर पच्चीस सौ रुपए पहले खरीदा जाता था, सौ रुपए बढ़कर छब्बीस सौ रुपए में धान खरीदा जाता है।
हम्म
धान और गेहूं पूरे भारतवर्ष में कहीं रेट नहीं है।
हम्म
हम वहां पर दो रुपए किलो में गोबर तक खरीदते हैं। अब योजनाओं का नाम मैं कुछ बता दे रहा हूँ।
हम्म हम्म
मुख्यमंत्री सुपोषण योजना, chhattisgarh सार्वभौम पी डी एस योजना, जिसमें पैंतीस किलो एक राशन कार्ड पर दिया जाता है दस रुपए, ए पी एल वालों को भी दस रुपए में चावल देने का काम हम करते हैं।
हम्म हम्म
मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना, मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजना, कृषक जीवन ज्योति योजना, chhattisgarh मुख्यमंत्री मितान योजना, जिसमें दो दो टू
नहीं, वो ये काम तो वो भी कर रहे हैं। ये
हूँ। केंद्र सरकार की सारी योजनाओं को गिना दिया।
नहीं, उन्होंने उन्होंने काम की बात की तो थोड़ा मैं काम गिना रहा हूँ। ये हम जो है पूरे पूरे भारत
नहीं नहीं वो ये ये काम तो ये काम तो वो भी गिना रहे हैं ना संदीप जी। संदीप दुबे जी भी इसी तरह काम गिना रहे हैं कि हमने बहुत सारे काम कर दिए जिस पर आपकी नजर ही नहीं जाती है।
नहीं नहीं यही है, हम हम आते हैं, उस पर भी आते हैं। नहीं नहीं हम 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 तो आंकड़ों की बात ही कर लेंगे, जिस जिस क्षेत्र में ये कहेंगे उस पर आंकड़े की बात कर लेंगे।
हम्म
हम ये जानना चाह रहे हैं जो अभी आपने योजनाओं की बात की, ये ये योजनाएं छब्बीस सौ रुपए में कहीं खरीदा जा रहा है धान, तो ये तो जो है यथार्थ है ना, ये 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 और कहीं है नहीं।
नहीं, सवाल संदीप त्रिपाठी जी, सवाल तो ये है ना, सवाल ये है कि चाचा भतीजे की इस लड़ाई में अगर वहां पर गच्चा खा गए चाचा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हर जगह जो है दिक्कत यही पैदा हो रही है। पिछहत्तर वोटों से एक बार हरा भी चुके हैं bhupesh baghel को।
नहीं, तो उसके बाद हम जो है वहां पर लगभग दस हजार नौ हजार तीन सौ समथिंग वोटों से बघेल जी विजयी भी हुए हैं दो हजार तेरह के चुनाव में। फिर अठारह में हिम्मत नहीं पड़ी उनकी चुनाव लड़ने की, तो वो उनको टिकट नहीं दिया गया। ये भी ये आप तो ये बात और समझिए, तो डिमोशन वाले लोग हैं और आप तो जो है बघेल जी प्रमोशन पर है और वो डिमोशन पर है। एक सांसद से विधायक बनने जा रहे हैं और एक विधायक बनाकर जनता ने दिया था, आज वो मुख्यमंत्री है। तो आदमी प्रमोशन वाले को चुनेगा, जनता प्रमोशन वाले को चुनेगी या डिमोशन वाले को चुनेगी? दू, दूसरी चीज, अभी आप जिस तरीके से बात हो रही है, आज chhattisgarh सरकार और उसके बाद चुनाव जो हुआ उनहत्तर सीटें हम जीत कर आए, उस उसके अलावा जो चुनाव हुए उपचुनाव हुए, चार के चार उपचुनाव आप देखेंगे तो चार के चारों उपचुनाव जो है कांग्रेस जीत कर आई वहां पर। आज हमारी इकहत्तर सीटें नब्बे में से है। अब भाई हमारे संदीप भाई अगर इस बात से खुश हैं कि हम ये कह दें कि जो है हम जीत रहे हैं, वो जीत रहे हैं, तो भाई बधाई हो, लेकिन बधाई उतनी लीजिएगा कि जितनी हजम हो जाए और हजम करने में दिक्कत ना हो, हाजमा ना खराब हो। इसलिए मैं कहूंगा कि आप chhattisgarh की बात छोड़िए, जिन पांच राज्यों में चुनाव होने जा रहा है उसमें से एक भी राज्य भारतीय जनता पार्टी नहीं जीतने जा रही है, इसमें कोई डाउट नहीं। अब रही बात जो है आप चाचा और भतीजे की बात, अभी आपने जैसे बता दिया, हमारे संदीप भाई को तो ये नहीं पता था कि वो अभी आए हैं या जनजाति जो है वो भाजपा ही है। अरे साहब वो आज नहीं आए हुए, भाजपा में थे हैं और रहेंगे या रहेंगे या चले जाएंगे ये नहीं बता सकता हूँ।
चलो ठीक है,
पहले पहले बात तो ये जान लीजिए।
तो संदीप दुबे जी, ठीक है संदीप दुबे जी, तो क्या आपने सिर्फ ये सोच लिया है कि हार जीत तो बाद में देख लेंगे, लेकिन कम से कम आ, आपस में भिड़ेंगे तो तमाशा तो हो गई, देखा जाएगा कि चाचा भतीजे भिड़ रहे हैं, जनता का कुछ मन बदला अगर तो कहीं और चला जाएगा वोट बैंक। सिर्फ एक, एक, एक दांव खेला है, हार जीत आपने तय नहीं की है।
नहीं नहीं, मुझे दो बातें कहनी है। अगर भारतीय जनता पार्टी से इतनी घबराहट है chhattisgarh में तो कांग्रेस के मित्र इतना घबराए हुए क्यों हैं? ठीक है, इतनी योजनाओं के नाम गिनाए, अगर काम हुआ होता तो नाम गिनाने की जरूरत नहीं होती। हम तो देश में काम जो किए तो हम तो नाम नहीं गिनाते, आप नाम गिना रहे। दूसरा, मुझे कंप्लीट कर लीजिए संदीप भाई, आप तो बहुत अच्छा संदीप भाई बोलते हैं, मुझे कंप्लीट कर लीजिए। तो जब जब विषय है किसी भी राजनीतिक दल को ये समझना चाहिए कि उसने अगर काम किया है, उसके कार्यकर्ताओं में, उसके नेताओं में घबराहट नहीं होनी चाहिए। और ये घबराहट अपने आप दिख रही है कि आपके पांच स्टेट में इलेक्शन होने वाले हैं, पांच स्टेट में आ जाएंगे, ये तो जनता तय करेगी ना कौन आएगा कौन जाएगा। फिलहाल मैं ये कहता हूं कि इस देश के अंदर एन डी ए से ज्यादा सरकारें ये I N D I वाले अब बने, जो यू पी ए पहले था उनकी है, उनके राज्य में महंगाई चरम पे है, भ्रष्टाचार चरम पे है,
नहीं तो ये भय तो कहीं ना कहीं भाई, अगर भय वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी में ये भय है, संदीप दुबे जी वो कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी में ज्यादा भय है।
हर जगह बनेगी।
संदीप दुबे जी आवाज मिल रही है ना? वो कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी ने काहे के लिए जब हमने छब्बीस दलों की बैठक बुलाई, हम आपस में बातचीत कर रहे थे, आपने अड़तीस की बुला दी।
तो ये जो बराबरी का ये ये कौन साबित करने की कोशिश कर रहा है कि हम हर बार इक्कीस हैं आपसे? तो ये साबित तो तभी करते हैं ना जब हमें डर सताता है कहीं ना कहीं।
नहीं, हमें डर क्यों सताएगा? हम तो ये कह रहे हैं कहीं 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 करोड़ा भानुमति ने कुनबा जोड़ा।
हम्म
आप जून के और दु, दुनिया को बताने चले हैं कि मैं मुकाबला कर सकता हूँ। मुकाबला करना है तो शिक्षा में करिए, मुकाबला करना है स्वास्थ्य में करिए, मुकाबला करना है रोड पे करिए।
हम्म
संदीप त्रिपाठी जी भी हमारे मित्र अगर जाते होंगे तो उनको चौड़ी चौड़ी सड़कें मिलती है, अब गड्ढे नहीं मिलते। अब अब वो पगडंडियों, गांव तक पगडंडी नहीं, गांव तक रोड पहुंची है।
ठीक है, इस पे जवाब देना चाहते हैं संदीप त्रिपाठी, लेकिन छोटा सा ब्रेक एक लेंगे हम।
तो ये देश की जनता विकास,
ठीक है संदीप दुबे जी, एक ब्रेक ब्रेक पर बात कर रहे हैं। संदीप त्रिपाठी कुछ कहना चाहते थे, क्योंकि संदीप दुबे ने कई सवाल भी खड़े कर दिए। शिक्षा के क्षेत्र में बड़ा अच्छा काम उन्होंने किया है, उनका कहना है विकास बहुत सारा किया है, मॉडल की भी चूंकि बात चली तो एक मॉडल की हम जरूर आपसे संदीप दुबे आपसे एक बात करना चाहते हैं, फिर संदीप त्रिपाठी जी आपके पास आ रहे हैं। कौन सा मॉडल लेके जाएंगे chhattisgarh में? गुजरात का मॉडल जाएगा या फिर उत्तर प्रदेश का मॉडल जाएगा या फिर उत्तराखंड का मॉडल जाएगा या मणिपुर का मॉडल जाएगा, कहाँ का जाएगा?
मुझसे पूछ रहे हैं ना,
हाँ हाँ, आपसे पूछ रहे हैं।
देश का मॉडल जाएगा।
हम्म
आम आदमी का जो विकास है, आम आदमी ने अपनी जो हिस्सेदारी इस भारत में तय की है और उसको लगता है कि जब लिखे तारीख गुलशन की तो हमें भी याद रखना, हमने भी लुटाए हैं चमन में आसिया, वो मॉडल लेके जा, वो मॉडल जाएगा।
हम्म हम्म
यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो कार्य किया वो मॉडल जाएगा। पूर्व में chhattisgarh में हमारी सरकार रही वो मॉडल जाएगा। पूरे देश में जहां जहां हमारी सरकारें हैं सब जगह केंद्र सरकार की जितनी योजना है उसको शत प्रतिशत हमने लागू किया, वो मॉडल लेके जाएगा।
हम्म ठीक ठीक है, ठीक ठीक है। संदीप त्रिपाठी, देश का मॉडल लेके जाएंगे वो, विकास की बात करेंगे, प्रधानमंत्री जी ने जहां जहां काम किया वो काम करेंगे और उसी आधार पर जीत हासिल करेंगे।
हमने अच्छी प्रशासन दी है, अच्छी व्यवस्था दी है, भ्रष्टाचार पे लगाम लगाया है, केंद्र की योजनाओं का धन अंतिम व्यक्ति तक पहुंचा है, ये मॉडल लेके जाएंगे।
वो किसी बघेल वर्सेस बघेल पर या चाचा भतीजे की लड़ाई पर नहीं जाएंगे।
देखिए देखिए पहली बात तो हमारे जो साथी ने बात की, अभी आपने पूछा कि कौन से राज्य का मॉडल लेके जाएंगे, तो राज्य इनके पास कोई मॉडल नहीं है, ये बता दिया इन्होंने।
हम्म हाँ हाँ
अब ये कह रहे हैं कि हम देश का मॉडल लेके जाएंगे, देश के मॉडल को लेके जाएंगे।
हम्म
मोदी जी अभी कहे कि दरभंगा में उन्होंने एम्स बना दिया है और अभी वीडियो सोशल मीडिया पे चल रहे हैं कि वहां पर पानी भरा हुआ है, जहां पर लोकेशन अभी आप डालेंगे तो दरभंगा एम्स की लोकेशन तक उन्होंने फर्जी तैयार कर दी है।
हाँ हम्म
तो ऐसा मॉडल लेके जाएंगे, झूठ का मॉडल है। जो दो करोड़ रोजगार देने की बात करने वाले आज ये कहते हैं कि हम रोजगार नहीं दे पाएंगे।
हम्म
जो जिन्होंने कहा था दो हजार बाईस तक हम सबको पक्का मकान दे देंगे, आज अब ये कहते हैं कि नहीं अभी हमको दस साल और लगेंगे।
हम्म
जिन्होंने कहा था सौ स्मार्ट सिटी बना देंगे, एक स्मार्ट सिटी का नाम नहीं है जिसका नाम बता पाए, ये हमने ये बना दिया। ये बताए बुलेट ट्रेन की बात करने वाले अब जो है रंग रोगन करके जनरल ट्रेन को वंदे भारत बताकर चलाने वाले लोग बताएंगे कि बुलेट ट्रेन से हम वंदे भारत तक आ गए।
हम्म हम्म हम्म
अब ये बताएंगे कि हमने जिस तरीके से बहुत सारे झूठे जुमले फेंके थे, और शिक्षा की बात आप करेंगे, अरे भाई मोदी जी की एजुकेशन का पास तक पता नहीं, चौथी पास राजा शिक्षा की बात करेगा, मुझे नहीं लगता कि वो शिक्षा की बात कर पाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
बारहवीं पास थी स्मृति ईरानी, जब पहली बार आपने मानव संसाधन मंत्री इनको बनाया था पहली सरकार में, आपकी शिक्षा के प्रति सोच ये है, आपने जो है बच्चों सर आप बिल्कुल सर बिल्कुल आज के आज आज भविष्य में
हम्म नहीं तो क्या योग्यता शिक्षा से आती है क्या संदीप त्रिपाठी जी? योग्यता योग्यता का पैमाना सिर्फ शिक्षा है क्या?
मैं बता रहा हूँ, आज आज के इस आधुनिक युग में, इस आज संचार के युग में, आज कंप्यूटर के युग में एजुकेशन जरूरी है।
हम्म हम्म
मैं ये नहीं कहता हूँ कि अनुभव के आधार पर शिक्षा नहीं होती है, लेकिन ये भी चीजें अति आवश्यक है।
हम्म हम्म हम्म
जो काम करेगा उससे बेहतर और स्पीड में शिक्षा वाला काम करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है।
हम्म हम्म
पहली बात। और दूसरी बात, शिक्षा की इनकी प्राथमिकता आप समझिए।
हम्म
उत्तर प्रदेश का उदाहरण मैं दे देता हूँ।
हम्म नहीं, उदाहरण से पहले ये बता दीजिए, वो तो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के कुशासन से परेशान हो गई है जनता, वहां कुछ काम कराए होते हैं और जो आप योजनाएं गिरा रहे हैं वो कह रहे हैं कि केंद्र की योजनाओं के नाम बदल कर आपने उनको लागू कर दिया, तो आपने अपना काम किया, आपने तो केवल उसका कवर बदल दिया।
उत्तर प्रदेश में आज से छह साल पहले एक योजना का नाम ये बता दें जिसका हमने नाम चेंज किया, और नाम चेंज करने का काम भारतीय जनता पार्टी का। एक योजना का नाम बता दें तो हमने किसी योजना का नाम, सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना का नाम कई राज्य सरकार चेंज करती है क्या सर?
हम्म
मतलब ये तो हास्यास्पद बात है, ये एल एल बी की है। मतलब जो बात बोले कम से कम हाइपोथेटिकल बात ना हो।
ठीक, संदीप दुबे जी जवाब देना है आपको इस बात का, कौन सी योजना है, एक आध योजना गिना दीजिए उनको।
देखिए, जितनी भी योजनाएं हैं वहाँ पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा जी के नाम पे है, राजीव गांधी जी के नाम पे है।
जितनी भी एक नाम बताइए। ये गुजराती पंडित तरफ फराडगिरी वाली बात मत करिए तुम्हें।
अच्छा, एक चीज सुनिए ना, पहले बात पूरा सुन लीजिए।
ये जितनी उतनी से काम नहीं चलेगा।
आप गुस्साते बहुत है, कांग्रेस के लोग ये भूल गए कि वहाँ उनकी सरकार है, हम विपक्ष में।
एक का नाम बताइए बस। ये गुजराती पंडित वाली फराडगिरी मत कीजिए, ये चार तरीके नहीं चलेगी।
ये देखिए, अभी भी विपक्ष वाली भूमिका में हर जगह लगे रहते हैं,
संदीप त्रिपाठी जी
एक योजना का नाम
सोचने से बात।
सुन तो लीजिए, आप वो जवाब तो सुन, कोई बात नहीं, आ रहे हैं आपके पास, सुन तो लें उन्हें, उनकी पूरी बात तो सुन लीजिए, बात तो सुन लीजिए कम से कम।
बताइए। नहीं सर, मैं कहाँ कहाँ सुना रहे हैं, ये घुमा रहे हैं। एक योजना का नाम।
ये भूल गए हैं जिस chhattisgarh के विषय पे बात हो रही है, जिस बघेल बनाम बघेल जी की बात हो रही है, वो chhattisgarh में आपकी सरकार है।
हाँ हम्म
आप अब तो अब विपक्ष के मोड में हमेशा रहते हैं।
अरे
बात
नहीं नहीं, वो तो कह रहे हैं योजनाओं के
महाराज,
chhattisgarh की है, कोई यूपी यूपी की आप बात कर रहे
नाम, योजनाओं के नाम बता दीजिए, कौन सी
एक योजना का
हैं, बात chhattisgarh
योजना है जिसको बदल
नाम
की हो रही है, पूरे
बदल दिया गया है,
बताइए जो chhattisgarh सरकार ने चेंज किया है।
देश की बात कर रहे हैं।
दुनिया भर की कहानी मत बताइए।
योजना का नाम बता, योजना का नाम बता दीजिए, योजना का नाम।
सारी योजनाएं देख लीजिए आप, केंद्र सरकार की जितनी योजनाएं चलती हैं, स्टेट गवर्नमेंट की जितनी योजनाएं हैं, इंदिरा गांधी जी के नाम पे, राजीव गांधी जी के नाम पे,
अब लीजिए फिर सारी,
हम्म
कांग्रेस परिवार के नाम पे योजनाएं बनाई गई हैं और बदल बदल के जितनी योजनाएं।
हम्म
अब लीजिए, सब देख लीजिए, सब देखिए, यही है
मैं एक विषय को विषय को आगे लेके जाता हूँ, विषय को आगे लेके जाता हूँ।
हम्म
भाजपा की असलियत।
कांग्रेस के साथ ही हमारी बात सुन लें।
फिर इनको इनको भतीजे को लाना नहीं पड़ेगा तो क्या इसके पास काम करता है क्या?
chhattisgarh में जो स्थिति आज आपकी है उससे आपकी सरकार वहां नहीं बन रही है।
आम कार्यकर्ता नहीं मिलेगा। चाचा को भतीजे से लड़ाएंगे, भाई को
chhattisgarh में आपकी सरकार नहीं
नहीं,
बेटे से
आ रही है। आप
अगर सारी चीजें
लड़ाएंगे।
इतना जो गुस्सा गुस्सा करके बैठे हो, इतना गुस्सा कर रहे हैं, ये गुस्सा साफ साफ जाहिर करता है कि आपकी जो पकड़ थी वो ढीली हो गई है और जनता chhattisgarh में
व्यवस्थित, संदीप दुबे जी, सारी चीजें व्यवस्थित होती
अरे हमको
नहीं।
कांग्रेस मुक्त सरकार चाहती
अभी तक जितने उपचुनाव हुए, जितने वहां पर नगर निगम के चुनाव हुए, जिला पंचायत के चुनाव सब में विजय मिली है।
संदीप त्रिपाठी जी एक मिनट, संदीप त्रिपाठी जी, संदीप त्रिपाठी जी, संदीप दुबे जी, एक बात हम जानना चाहते हैं। राहुल गांधी कह रहे हैं कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोले और खुलवा रहे हैं, इसलिए भारत जोड़ो यात्रा निकाली, उसका असर पड़ रहा है कि आपने कई जगह चुनाव हारा, कहीं आप एक छोटी पार्टी जिसको सुपारी जैसी पार्टी बोला गया, आपके बड़े नेता के द्वारा, वो सुपारी पार्टी जीत ले गई दिल्ली, पंजाब आपके हाथ से छीन ले गई, पंजाब में आपको जीरो पर समेट दिया, फिर आप हिमाचल हार गए, फिर आप कर्नाटक हार गए, तो वो भरोसा कैसे जागेगा?
देखिए, मुझे लगता है कि हार जीत राजनीतिक पार्टियों के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए हार जीत मायने नहीं रखती।
आप कैसे दावा कर सकते हैं कि जीत हासिल होगी?
भारतीय जनता पार्टी के लिए जो देशभक्ति विचार है वो विचारधारा मायने रखती है।
हम्म हम्म
और कांग्रेस की मैं बात बता दूं, कांग्रेस के पास न नीयत है, कांग्रेस के पास न नीति है, न कांग्रेस के पास नेता है।
हम्म हम्म
आज ये राहुल गांधी जी को संदीप जी नेता मानने को तैयार नहीं बैठेंगे, chhattisgarh के मुख्यमंत्री मानने को तैयार नहीं बैठेंगे।
हम्म
कांग्रेस का नेता है कौन?
हम्म
खड़गे साहब हैं या राहुल गांधी जी है? पहले तो यही डिसाइड कर लें।
नहीं नहीं, संदीप जी, संदीप त्रिपाठी जी जवाब दीजिए।
दूसरी बात, प्रदेश की जितनी भी सरकारें हैं, प्रदेश की सरकारें हैं, वो सरकारें बिना नेतृत्व की चल रही हैं, उनके पास कोई नेतृत्व नहीं है, कोई नीति नहीं है।
संदीप त्रिपाठी ठीक है, ठीक है, जवाब ले लेते हैं। संदीप त्रिपाठी जी, भाई नेता तो हो कोई आपके पास, आपस में ही लड़े जा रहे हैं।
सर
chhattisgarh की स्थिति भी वैसी हो जाएगी, वहां पर जो काम है वो अगर भारतीय जनता पार्टी की बात सही निकलती है या संदीप दुबे जी की बात सही निकलती तो फिर निश्चित तौर पर आपके लिए तो नुकसान हो जाएगा बहुत।
नहीं, अब हम chhattisgarh की चर्चा कर रहे हैं, chhattisgarh से भाग रहे हैं, तो हम chhattisgarh को थोड़ी बात कर रहे हैं। तो chhattisgarh में जो रमन सिंह है प्रतापगढ़ के रहने वाले हैं, उसी डिस्ट्रिक्ट से मैं आता हूँ।
हाँ। हम्म
शायद ये बात इनको नहीं पता होगी।
हम्म
मतलब आप समझिए कि chhattisgarh में इनके पास नेता नहीं था, प्रतापगढ़ के एक नेता को एक्सपोर्ट करके लेके जाते हैं और हमको बताएंगे कि नेता नहीं है।
हम्म हम्म
chhattisgarh में आप क्या विजय बघेल को बनाएंगे क्या मुख्यमंत्री का उम्मीदवार? कौन है उम्मीदवार आपका chhattisgarh में, नाम बता सकते हैं? अब आप बात करेंगे राहुल जी की, राहुल जी की देन है क्या संदीप त्रिपाठी आपके सामने बात कर रहा है।
हम्म
उन्हीं के वो वो सोच थी यूथ कांग्रेस में, जिस तरीके से उन्होंने नए युवाओं को, मैं गैर राजनीतिक घराने का व्यक्ति हूँ, अगर आज मैं किसी यहाँ पर बैठा हूँ तो राहुल गांधी की देन है।
हम्म
हमारे राहुल गांधी नेता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और रही बात आप जो बात कर रहे हैं राहुल जी को मानने या न मानने की,
नहीं, युवाओं को तो दोनों ही दल दे रहे हैं ना। युवा युवाओं से तो युवाओं की तो बात आज ही अगर बात करें तो वाई वाई ट्वेंटी की शुरुआत की है योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश में, युवा twenty की, तो भारतीय जनता पार्टी भी युवाओं को मौका दे रही है, ऐसा तो नहीं कह सकते ना आप।
सर जब हम जब हम sir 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 मैं बता रहा हूँ, जब मैं जबकि मैं बात कर रहा हूँ सर, तब युवाओं का नाम कोई नहीं ले रहा था।
हाँ। हम्म हम्म
राहुल गांधी एक ऐसे नेता थे उस समय जब वो यूथ कांग्रेस में चुनाव की प्रक्रिया लेके आए और उस चुनाव प्रक्रिया का नतीजा ये हुआ कि एक आम व्यक्ति जिसमें काबिलियत थी वो अपने दम पर मेंबर बनाता था और उसको मेंबर चुनते थे, वो अध्यक्ष बनता था, प्रदेश अध्यक्ष बनता था, विधानसभा अध्यक्ष बनता था, लोकसभा अध्यक्ष बनता था।
हम्म हम्म हम्म
आप बताइए क्या इनके यहाँ प्रक्रिया है क्या? आप कह रहे हैं कि आज ये लेके आ रहे हैं, आज लेके आ रहे हैं, वो राहुल जी की आज से पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले सोच थी। और एक बात आप समझिए, हमने महिलाओं की बात की, आज महिलाओं की बात सब कर रहे हैं ना सर।
हम्म
हम भले उत्तर प्रदेश का चुनाव हार गए, लेकिन अगर हमने एक इशू बनाया, एक मुद्दा लेके आए, उत्तर प्रदेश का चुनाव भले हार गए, आज महिलाओं की बात हो रही है।
हम्म लेकिन कई बार इस तरह की स्थिति बन गई ना संदीप त्रिपाठी जी कि आपके नेता ने सेल्फ गोल कर लिया। अब आप देखिए राहुल गांधी तो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं, लेकिन रणदीप सुरजेवाला का अभी अभी पिछला बयान देख लें तो उसमें देखिए क्या स्थिति रही, वो तो मोहब्बत की दुकान में नफरत का सामान रखने लगे।
बिल्कुल, मैं इसका इसका जवाब दे देता हूँ सर।
हाँ
वो नफरत नहीं थी, वो भारत की सनातन संस्कृति में जो जो दुष्ट प्रवृत्ति का, जिसकी सोच गंदी होती है उसको राक्षस कहा जाता है।
हम्म हाँ, पूरे जना जनादेश को भी आपने राक्षस कर दिया, जो वोट जिसने वोट दिया वो भी राक्षस है।
राक्षस कहीं बन के नहीं आते थे, इसी देश में रहते। नहीं नहीं हमने ये नहीं कहा, नहीं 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 सर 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 उन्होंने जो कहा वो अच्छा सा मैं बोल देता हूँ।
हाँ
उन्होंने कहा कि पहले उन्होंने परिस्थितियों का विवरण दिया कि किस तरीके से हमारे हरियाणा की महिला खिलाड़ी
हाँ ठीक है, वो सब बात मानी, लेकिन उसमें अगर ये कह दें कि जो लोग वोट दे रहे हैं या जिन्होंने वोट दिया वो भी राक्षस है।
नहीं, जो इस इन परिस्थितियों में भी दे रहा है, तो आपकी सोच क्या, मतलब फिर आपकी आइडियोलॉजी, आपकी सोच क्या कि महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है, आपकी बहन बेटियों की इज्जत के साथ खेला जा रहा है, फिर भी अगर आप वोट दे रहे हैं तो आपको क्या कहा जाएगा?
हाँ, कितनी सीटें आएंगी? अच्छा ये बता दिए जल्दी से संक्षेप में, कितनी सीटों का अनुमान है कांग्रेस को कि आ जाएंगी? bhupesh baghel के चेहरे पर कितनी सीटों का अनुमान है कांग्रेस को?
सर इकहत्तर रही है, अब की बार इकहत्तर इकहत्तर प्लस का हमारा टारगेट है। अब पचहत्तर प्लस का टारगेट हमारा जो वहां पर नारा है पचहत्तर प्लस का, कि हम पचहत्तर प्लस जीतेंगे और जीत के आएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगली बार से ज्यादा मार्जिन से जीत के आएंगे।
ठीक है
और इसकी एक सर एक एक वजह और मैं बता दूं, ये ये
ठीक है संदीप, नहीं समय कम है, समय कम है, हम उनसे जवाब ले लें आखिरी। संदीप दुबे जी, चेहरा बता दीजिए, चेहरा बता दीजिए।
मैं सिर्फ एक ही मैं एक ही बात कहूंगा
वो कह रहे हैं आपके पास चेहरे नहीं है और किस आधार पर वहां मांगेंगे वो तो छोड़ दीजिए, लेकिन आपको कितना अनुमान है, कितनी सीटें आ पाएंगी?
सर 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 पूर्ण बहुमत की हम सरकार बनाएंगे। और दूसरी एक और बात बता दूं, chhattisgarh में
ठीक है
हाँ घोटाले वाले के
इनकी सरकार
ठीक है, समय इतना ही
नाम पर
जाने वाली है, इनकी
था, पूर्ण बहुमत से आएंगे, आपकी बात समझ
वो
बौखलाहट बता रही है
लें।
घोटाला
और साफ साफ
बहुत बहुत शुक्रिया आप
उनके नाम पे।
स्पष्ट।
दोनों मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। लेकिन ठीक है, सबके अपने अपने दांव हैं, कभी कभी दांव फिट बैठ जाता है, कई जगह फिट बैठा भी है। अब चाचा भतीजे की लड़ाई तो आप देख लीजिए, आप महाराष्ट्र में भी हुई, बिहार में भी हुई, और सबसे बड़ी लड़ाई उत्तर प्रदेश में हुई चाचा भतीजे के बीच में, अलग थलग हो गए। और यहां भी कुछ इस बार तस्वीर देखने को मिलेगी, लेकिन मुकाबला कितना रोमांचक होगा यह समझना होगा। और क्या वाकई बघेल वर्सेस बघेल की लड़ाई जो है बीजेपी को फायदा पहुंचा पाएगी या फिर bhupesh baghel के चेहरे पर ही जनता भरोसा करेगी? भविष्य के गर्त में फिलहाल इतना ही, नमस्कार।